हेलो अवरिवन तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो टारेक्टर रेट अप डिस्टेंस और ओलाइन एजुकेशन उनिवर्टी अफ जम्मू की तरफ से एक अडमिशन नोटिफिकेशन यहाँ पर जारी की गई थी जिसके बारे में आपको आल्रेडी भी बताया था दोस तो फिर से मैं यहाँ पर आपको बता रहा हूँ कि युणिवर्टी की तरफ से दोस्तों यहाँ पर आफर की जारी है एडमिशन कि आप यहाँ पर मास्टर डिगरी प्रोग्राम नान-CPCS में एडमिशन ले सकते हो कौन-कौन से सब्जेक्ट्स यहाँ पर दियेगे हैं कमर आप अडमिशन ले सकते हो दोगरी में आप अडमिशन ले सकते हो इकनॉमिक्स, इंगलिश, हिंदी, उर्दू, पॉल्टिकल साइंस, सोशलजी, पंजाबी और यहाँ पर PG, डिप्लोमा इन बिजनस मेनेजमेंट और घ्यानी कोर्स में आप यहाँ पर अडमिशन ले सकते ह थोड़ा सा हम नीचे स्क्रॉल करें तो यहाँ पर आप देख सकते हो आलरीडे यहाँ पर ऑनलाइन एडमिशन फर्म जो है वो स्टार्ट हो चुके हैं 3 अगस्त 2023 से और 28 अगस्त 2023 तक आप यहाँ पर ऑनलाइन एडमिशन फर्म जो है वो फिलप कर सकते हैं दोस्तों जिसक देख सकते हैं इस वाली वेबसाइट पर आपको जाना होगा ठीक है नीचे यहाँ पर फीस बताई गई है मास्टर डिगरी प्रोग्राम की जैसे कि अगर आप इंग्लिश में मास्टर डिगरी करते हैं तो यहाँ पर 9590 रुपे आपको यहाँ पर फीस लगेगी हिंदी में अगर आप करोगे तो 9590 रुपे यहाँ पर रखी गई है और क्वार्टिकल सेइंस वालों के लिए भी 9590 रुपे यहाँ पर फीस जो है वो एप्ली केबल होगी इस तरह के से अगर आप सोशलोजी से करते हैं तो 11,380 रुपे आपको लगने वाला है डोगरी से अगर आप क अगर आप करते हो कंवर्स सबजेट से तो 8,995 रुपे यहां पर फीस जो है वो एप्ली केबल होगी और पंजाबी सब्जेट से अगर आप करते हो तो 9,590 रुपे यहां पर फीस जो है वो एप्ली केबल होगी इसके लावब यहां पर आप देख सकते हो नीचे postgraduate diploma course जैस 250 रुपे यहां पर फीज applicable होगी दोस्तों इसके अलावा दोस्तों यहां पर eligibility feeज 400 रुपे रहने वाली है, registration fees 970 रुपे रहने वाली है और revival fees 1520 रुपे रहने वाली है जहां पर भी यह applicable होगी वहां पर आपको यह feature जो है वो लगने वाली है इसके अलावाद दोस्तों इन्होंने कहा है कि अगर आप जम्मू उनवेस्टी से किसी आधर ने इंस्टिजूट या फिर यूनवेस्टी से कौलिफै हो के आते तो भी आपको यहाँ पर यह जो fees है वो यहाँ पर दोस्तो एप्लिकेबल होगी फिर इसके बाद इन्होंने बताए कि जो आप online admission form fill up करोगे दोस्तों उसकी hard copy आपको university में जाकर जो है वो hard copy submit करानी है खुद से जाकर by hand आपको वहाँ पर form की hard copy submit करानी होगी उसके साथ साथ जो documents है देस जाजे के original fees receipt होगी migration, transfer certificate, provisional certificate, noc, affidavit ठीके जो भी applicable होगा वो आप form के साथ attach करोगे और university में जाकर concerned office में आप जो है hard copy submit करोगे दोस्तों hard copy submit करानी की जो last date रखी गई है दोस्तों यह 31 अगस्त 2023 रखी गई है उसके बाद अगर आप hard copy submit कराने जाओगे तो यह आपके hard copy submit नहीं होगी दोस्तों तो 31 अगस्त 2023 से पहले पहले या फिर 31 अगस्त 2023 तक दोस्तों आप university में जाकर hard copy जो है वो submit करा लीजे दोस्तों क्योंकि उसके बाद यह कोई भी request यहाँ पर नहीं सुनने वाले हैं आपकी और यह जो hard copy submit करानी है दोस्तों यह आपको must जो है वो submit कराना ही होगा ठीके hope करता हूँ दोस्तों आपको सारी चीजें clear हो चुकी होगी तो थैंक यह वेरी मुच्छ